पंजाब कॉंग्रे सध्यक्ष नवजोद सिधु का विवादों से चोली दामन का साथ है जहां वो हैं वहाँ विवाद ना हो तो सिधु के वहाँ होने पर ही शक होने लगता है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक बार फैर नवजोद सिंग्ध सिधु अपने बयान को लेकर विवादों में घिर गए हैं दरसल कुछ दिन पहले सिधु ने सुल्तान पुर लोधी में जनसभा को संबोधित करते हुए पुलिस के बारे में अभद्र टिप पड़ी कर डाली थी उन्होंने कॉंग्रेस मले नवतेज चीमा का समर्थन करते हुए जोश में कह दिया था कि अगर चीमा एक दबका भी मारें तो थानेदार पैंट गिली करतेगा वहीं सिद्दु के इस बयान को लेकर पुलिस फोर्स में सिद्दु के हलाव घुस्सा देखा जा रहा है चंडिगर पुलिस के डिएसपी दिलशेर सिंग चंदेल ने सिद्दु को चुनोती दी है कि वो फोर्स के सुरक्षा छोड़ देए इसके बाद तो रिक्षा वाला भी उनकी नहीं सुनेगा एक वीडियो वाइरिल हो रही है जिस विच नवजोज सिंग सिद्दु अपने एक साथी नू कह रहे हैं विखो मुल्डा गडर वर्गा पिली जागट बाला खंगूरा मार के ठानेदार दी पेंट गिली कर दू बड़े शर्म बाली गल है कि ऐस तरह दे सेनियर लीटर अपनी ही फोर्स बार है ऐस तरह दे शवद बरतन और उनानों बेज़त करन वही फोर्स उना दी हफाज़त कर दी है उना दी फैमिली दी हफाज़त कर दी है उना दी राखी कर दी है जे एडी गल है ता एक फोर्स न नहीं बोलने चाहिए फोर्स दी भी अपनी की डिगनिटी है फोर्स दी भी अपनी की जमीर है फोर्स दी भी अपनी की इज़त है और इस डिगनिटी नो वरकरार रखना साधी जम्मेदारी है सो मैं इन्हें शब्दाने नाल ही सिदू सावदा तानवाद करदा हां कि उन्हांने सारी पोलीस फोर्स नो शर्मना कीता है ऐसा पहली बार नहीं है कि जब नवजोद सिद्धू विवादित बोल को लेकर खिरे हूं इसके पहले भी उन पर लगातार आरोप लगते रही हैं कुछ दिन पहले लखीमपुर खीरी में किसानों की हस्या के बाद निकाले गए मार्च में उनके मुहुचे अब शब्द निकल गए थे फिर चंडिगर में प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान ही पत्रकार के सवाल के जवाब में वो अब शब्द निकाल बैठे वहीं विरोधियों को लेकर भी सिद्धू कई बार अमर्यादित बोल बोल चुके हैं कर दो बार अमर्यादित जवाब में चनल भी सिद्धू कर दो जब्यादित बपोल जह बिलादित